Hey friends, click this subscribe button and press this bell to watch my latest videos daily. Hello guys, welcome to my YouTube channel Vianet Lifestyle. This is Bhavya here. Today I have come up with a new beauty video for you. तो आज की इस ब्यूटी वीडियो में हम बात करेंगे दूध की। दूध से आप कैसे अपने चेहरे को गोरा बना सकते हैं। So have a look on this video. But before watching this, subscribe to my channel Vianet Lifestyle and tap that bell to watch our latest videos daily. Tip number 1. चेहरे के लिए दूध। कच्चे दूध को गुलाब जल में मिलाकर चेहरे पर लगाने से त्वचा पर निखार आता है। गुलाब के 2 फूलों को पीसकर आधा ग्लास कच्चे दूध में 30 मिनट तक भिगोएं। फिर इस लेप को आहिस्ता आहिस्ता अपनी त्वचा पर मलें। सूखने पर ठंडे पानी से इसे धो दें। त्वचा गुलाबी और नर्म हो जाएगी। इसके अलावा दूध में थोड़ा सा नमक मिलाकर चेहरे पर सुबह शाम लगाने से मुहासे दूर होते हैं। एक और तरीका है मुहासे दूर करने के लिए। आधा चम्मच काला तिल और आधा चम्मच सरसों को बारीक पीसकर दूध में मिलाकर मुहासों पर लगाने से मुहासे दूर हो जाते हैं। टिप नंबर 2, होठों के लिए दूध। होठ अगर काले हो गए हो तो दूध को होठों पर लगाने से कालापन दूर होता है। अगर आपके होठ फट गए हैं तो रात को सोने से पहले एक बूंद गुलाब जल और एक बूंद नींबू के रस दूध की मलाई में मिलाकर लगा लें। इससे आपके काले होठ की प्रॉब्लम दूर होगी। बादाम, बेसन, गाजर का रस दूध में मिलाकर उपटन की तरह लगाने से त्वचा में निखार आता है। टिप नंबर 3, हाथ और नाखून के लिए दूध। नाखूनों को सुंदर बनाने के लिए कुछ देर तक दूध में भिगो कर रखें। बर्तन साफ करने से हाथ खुरदुरे हो जाते हैं। इन पर दूध में नींबू का रस मिलाकर लगाने से हाथ की त्वचा मुलायम हो जाती है। दूध की मलाई और हल्दी पाउडर मिलाकर चेहरे पर मलें। 2 हफ्ते बाद चेहरे पर निखार आ जाएगा। तो आज की इस ब्यूटी वीडियो में हमने जाना कि दूध हमारी स्किन के लिए कितना ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। इससे हमारा रंग तो गोरा ही होता है, साथ ही हमारे हाथ पैर भी सुंदर होते हैं। ऐसी और ब्यूटी वीडियोस देखने के लिए stay tuned with our channel. Till then stay happy and stay beautiful. Bye.